हेलो हमारे यूट्यूब फैमिली में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने ही चैनल Patna ki Asha में। देखिए फ्रेंड, आज मैं आपको केले का रेसिपी जा रही हूँ बताने। केले से चटपटा आप सब्जी कैसे बनाएँ, बहुत अच्छा टेस्टी लाजवाब। ये देखिए मैं चार केले ले ली हूँ। केले का सब्जी आज बताऊँगी मैं आपको एक अच्छी तरीके से कि कैसे बनाएँ, जिससे कि अच्छा लगे खाने में, स्वाद हो। ये देखिए चार केले हैं फ्रेंड। अब मैं सबको क्या करूँगी, छील लेना है, अच्छी तरीके से छील लें। आप प्लीज़ हमारे वीडियो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियो लाइक कीजिए, प्लीज़ फ्रेंड सपोर्ट कीजिए कि हर दिन मैं आप लोगों के लिए कुछ नया रेसिपी का वीडियो लाती रहूँ। अब देखिए क्या करना है, ये चार केले हैं, चार केले को मैं अच्छी तरीके से छील लेना है। छील के मैं बताऊंगी कि इसको कैसे बनाएं, जो कि आपका सब्जी बहुत अच्छा बने। इस तरीके से देखिए मैं चारों केलों को छील लूँगी। पहले बीच से कट कर दें, क्योंकि मैं इसका छोटा-छोटा टुकड़ा नहीं करने वाली हूँ। मैं इसे एक लंबे लंबे जैसे मैं काटूंगी। देखिए बीच से इस तरीके से कट करके इसको अच्छी तरीके से छीलना है। इस तरीके से देखिए फ्रेंड छील लें हाथ बचाते हुए। आज मैं केले से आपको कुछ दूसरा रेसिपी जा रही हूँ बताने, जिससे कि बहुत अच्छा लगे खाने पे। आप चावल के साथ, रोटी के साथ ले सकते हैं। इसका जो मैं आज बता रही हूँ इसकी सब्जी इस तरीके से बनाइएगा फ्रेंड, बहुत टेस्टी लाजवाब। देखिए मैं सब केले को छील ली हूँ और छीलने के बाद इसे अच्छी तरीके से पहले धोना है। धो के देखिए मैं इसे कट कर ली थी। ये देखिए मसाला में क्या लेना है, लहसुन ले लें और सरसों ले लें, या आपको काला हो तो काला, पीला हो तो पीला, कोई भी सरसों ले लें और थोड़ा सा जीरा ले लें। अब ये सबको मैं अच्छी तरीके से मिक्सी ग्राइंडर में पीस दूंगी। ये ही मसाला देना है फ्रेंड। उसके बाद आप ऊपर से मिर्च का पाउडर, धनिया का पाउडर, आधा हल्दी पाउडर आप ले लें। मैं जो मसाला ली हूँ इसको पीस लेना है अच्छी तरीके से। अब देखिए मैं कढ़ाई चढ़ाई हूँ इंडक्शन पे, इसमें मैं बताऊंगी कि केले को कैसे बनाना है।
जिससे कि आपका सब्ज़ी बहुत अच्छा लगे खाने में आपको। अब देखिए मैं केला को इस तरीके से लंबा लंबा काट के केले में थोड़ा सा मैं जो मसाला पीस के रखी थी फ्रेंड, वो थोड़ा सा मिला लेना है। मसाला जो मैं बना के रखी हूँ उसे मिला ले थोड़ा सा केले में और उसके बाद इसको एक एक करके आप अच्छी तरीके से पहले फ्राई कर लें। जैसे आप मछली बनाते हैं फ्रेंड और उसमें थोड़ा सा मसाला डाल के पहले छानते हैं, फ्राई करते हैं, उसी तरीके से आप इसमें भी पहले मसाला रख के थोड़ा सा सान लें अच्छी तरीके से और मिला लें। उसके बाद इसको एक एक करके आप कच्ची छान दें। इस तरह फ्राई करना है। देखिए जब ये एक तरफ से हल्का सा पक जाए, ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है फ्रेंड, हल्का ही पकाना है। और जब ये एक तरफ से आपका हल्का पक जाए तो इसे पलट दे। आप पलटने के बाद आप दूसरी तरफ तरफ से इसे अच्छी तरीके से पकाएं। इस तरीके से बनाइएगा फ्रेंड, बहुत अच्छा आपका रेसिपी बनेगा। कुछ थोड़ा सा नया हटके अलग तरीके से बता रही हूँ आपको केले का रेसिपी। अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, सपोर्ट कीजिए कि मैं जो भी वीडियो डालूँ आपके मोबाइल पे आपके नोटिफिकेशन जाए, आप हमारा वीडियो देखें। मैं दो वीडियो डालती हूँ फ्रेंड, सुबह शाम का, एक सात से आठ के बीच में रात में डालती हूँ शाम में, और एक मैं सुबह दो से तीन के बीच का हमारा वीडियो रहता है। कभी थोड़ा सा लेट हो भी जाता है, लेकिन मैं डालती, लेट थोड़ा सा हो जाता है फ्रेंड, लेकिन मैं वीडियो ज़रूर डालती हूँ। आप हमारा वीडियो ज़रूर देखें। देखिए ये एक बार मैं हल्का सा मेरा हो चुका है, मैं इसे निकाल दूँगी। मैं जितने सारे केले को बना के रखी हूँ फ्रेंड, मसाला लगा के मैं सारे को इसी तरीके से करके छानना है। इस तरीके से सारे को छान ले। विश्वास मानिए बहुत अच्छा टेस्ट आएगा सब्जी का आपका। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बनाएं। देखिए इस तरीके से सबको छानना है, ज़्यादा लाल नहीं करना है फ्रेंड, बस हल्का सा ही इसे पकाना है एक तरफ से, ज़्यादा लाल नहीं करें तो टेस्ट बिगड़ सकता है, इसीलिए हल्का ही लाल करें, क्योंकि फिर मैं इसे मसाला में डालने वाली हूँ। जब मैं मसाला फ्राई करूँगी तब मैं डालूँगी इसे। आप चाहे तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी बहुत अच्छा लगेगा खाने में, फ्राई किया हुआ केला।
मेहनत तो कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा सा मेहनत है फ्रेंड, बहुत अच्छा बन के तैयार हो जाता है ये रेसिपी। थोड़ा सा मेहनत में लाजवाब सब्ज़ी तैयार होता है। अब देखिए ये मेरा हो चुका है, मैं इसे भी निकाल लूँगी। इस तरीके से निकाल लेना है। और भी मैं बहुत सारे वीडियो डाली हुई हूँ फ्रेंड, आप देख सकते हैं हमारे केले का मैं कोफ्ता भी डाली हूँ कि आप कैसे बनाएँ। केले का कोफ्ता बहुत सॉफ्ट है, जो कि आपको खाते ही मुँह में घुल जाए, ऐसा केले के कोफ्ता मैं बताई हूँ। कटहल की सब्ज़ी है, जीरा राइस है, छोला है, मैं बहुत सारी रेसिपी डाली हूँ फ्रेंड। आप हमारा चैनल पे जाके हमारा वीडियो को देखिए, मैं बहुत सारे सब्ज़ी का रेसिपी डाली हूँ जो कि आप देख के बना सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, ये हमारा छाना हुआ जो मैं फ्राई करके निकाली हूँ वो हमारा है। इस सब में देखिए फ्रेंड हल्का हल्का मसाला भी लगा हुआ है, क्योंकि मसाला लगा के ही इसे फ्राई करना है। ये देखिए मैं सारा छान चुकी हूँ, फ्राई हो चुका है ये हमारा। अब मैं आपको देखिए मसाला बताऊंगी कि मसाला में क्या-क्या यूज करना है, क्योंकि किसी भी सब्ज़ी का मुख्य होता है मसाला, मेन होता है मसाला। मसाला जब आपका अच्छा रहेगा, ढंग का रहेगा, भूंजा हुआ रहेगा, सब्ज़ी आपका लाजवाब बनना ही बनना है फ्रेंड। आप मसाला में थोड़ा सा राई ले लें, काला वाला राई, आज जमाई अजवाइन ले लें फ्रेंड। को सरसों की सब्ज़ी है इसीलिए इसमें अजवाइन का ज़रूरत पड़ेगा। अजवाइन का भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है सब्ज़ी में। अजवाइन ले लें और थोड़ी सी कस्तूरी मेथी ले लें फ्रेंड। इतना सामान हमें फ़ोरन में डालना है। काली काली राई, काली सरसों, अजवाइन आप मेथी, कस्तूरी मेथी का यूज करें। और उसके बाद जो मैं मसाला ली हूँ फ्रेंड, वो तो मसाला मैं आपको दिखाई हूँ कि उसमें क्या लेना है। लहसुन लेना है, राई लेना है, जीरा लेना है। आप धनिया पाउडर एक चम्मच ले लें, एक चम्मच मिर्च का पाउडर ले लें, एक चम्मच हल्दी पाउडर ले लें और नमक अपने स्वाद के हिसाब से रखें। ये देखिए मैं कस्तूरी मेथी इसमें डाली हूँ। अब ये देखिए जो मैं मसाला तैयार करके रखी हूँ वो सारे मसाले को मैं इसमें डाल दूँगी। जब हमारा मसाला जो फ़ोरन डाली हूँ मैं वो अच्छी तरीके से मेरा चटक चुका है, तैयार है, तब मैं इसमें मसाला डालूँगी। अब मसाला डाल के देखिए मैं बहुत अच्छी तरीके से इसे फ्राई करना है, भूंज लेना है मसाला को। इसे बहुत अच्छा तरीके से भूनना है फ्रेंड। देखिए इस तरीके से मसाला हमारा भुना रहा है। जब हमारा मसाला बहुत अच्छी तरीके से भुना जाएगा, तेल अलग हो जाएगा मसाला से, तो समझिए कि आपका मसाला भुना चुका है। उसके बाद आप अपने हिसाब से इसमें जितना ग्रेवी चाहते हैं उस हिसाब से आप इसमें पानी रखें। आप इसमें ठंडा पानी भी रख सकते हैं फ्रेंड, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप गिलास से एक गिलास से दो गिलास आप पानी दे दें।
पानी थोड़ा सा ज़्यादा ही ले फ्रेंड, क्योंकि मैं जो केला फ्राई करके रखी हूँ वो मेरा आधा है, वो थोड़ा सा कच्चा ही है, इसीलिए मैं उसे अच्छी तरीके से उसमें पकेगा, इसी वजह से पानी थोड़ा सा ज़्यादा ले। ज़्यादा का मतलब ये नहीं कि पूरा लेना है, बस एक से दो गिलास लें, उतना में आपका सब्ज़ी बन के रेडी हो जाएगा। पहले मसाला को बहुत अच्छी तरीके से भून लेना है, उसके बाद आप उसमें केला डालें जो फ्राई करके रखे हैं फ्रेंड। मैं आपको बताती हूँ, अगर आप केले के सब्ज़ी बनाएं तो हमारा ये वीडियो ज़रूर आप एक बार देखें कि मैं कैसे कैसे बनाई हूँ। आप एक एक स्टेप देखें, उसके बाद बनाएं फ्रेंड। अब देखिए हमारा मसाला ये भुना चुका है, मेरा तेल अलग हो चुका है, मसाला अलग। अब मैं इसमें थोड़ा सा और देख के मैं इसमें पानी डालूँगी। मैं केले का कोफ्ता भी बताई हूँ फ्रेंड कि जो कि आपके खाते ही मुंह में घुल जाए, एकदम सॉफ्ट मुलायम सा कोफ्ता। आप ज़रूर एक बार हमारा वो भी वीडियो देखें, केले का कोफ्ता कैसे बनाएं, बहुत अच्छे तरीके से मैं बताई हूँ। ये मैं ये मैं सरसों की सब्ज़ी बता रही हूँ, केले का सब्ज़ी नए तरीके से बताई हूँ कि आप कैसे बनाएं। ये देखिए इसमें पानी ले रही हूँ मैं, और थोड़ा सा पानी डालूँगी फ्रेंड इसमें। और जब भी कोई रेसिपी बनाएं आप पूरा वीडियो देख के बनाएं, इससे होगा ये कि आपका जो भी आप बना रहे हैं वो आपका बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी बनेगा, जो कि आपको खुद ही खाने में बहुत अच्छा लगेगा। इसीलिए कोई भी रेसिपी बनाएं पूरा वीडियो देख के बनाएं फ्रेंड, बीच में स्किप ना करें। अब देखिए मैं थोड़ा देर इसे ढक दूंगी पानी डाल के। देखिए हमारा पानी बॉयल हो चुका है, मसाला का पानी जो मैं बनाई हूँ ग्रेवी। अब मैं जो केले का फ्राई करके रखी हूँ फ्रेंड, उसे मैं इसमें डाल दूँगी। और डालने के बाद मैं थोड़ा देर गैस को धीमा आंच करके रखूँगी। और जब लगे देखिए मैं सारे केले का फ्राई जो है वो मैं इसमें डालूँगी। देखिए हमारा सब्जी का कलर कितना खूबसूरत है। आप इस तरीके से भी बनाइएगा, आपका सब्जी बहुत टेस्टी लाजवाब बनेगा। देखिए सब्जी हमारा कितना सुंदर लग रहा है अभी ही देखने में। अभी इसे पकने देते हैं थोड़ा देर। मैं अभी गैस को धीम, गैस को जो है अपना फ्लेम को थोड़ा सा कम कर दें। ऐसे इसी तरीके से ढक के थोड़ा देर पकने के लिए आप छोड़ दें। देखिए ये हमारा सब्जी, ये हमारा रेडी हो चुका है फ्रेंड, सब्जी तैयार है। आप इसे देखिए, ये हमारा केले का सरसों की सब्ज़ी कितना सुंदर लग रहा है देखने में, खाने में भी बहुत टेस्टी लाजवाब। इसके चावल के साथ आप ले सकते हैं, रोटी के साथ ले सकते हैं। आप चाहें तो थोड़ा सा इसमें ग्रेवी रख सकते हैं फ्रेंड, पर मैं ग्रेवी नहीं रखी हूँ, मैं पूरा से इस तरीके से बनाई हूँ। आप भी अपने घर पे ज़रूर एक बार बनाएं। जब भी केले की सब्ज़ी बनाएं एक बार हमारा वीडियो ज़रूर आप देखें। फिर मिलूँगी फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. तब तक के लिए आप एंजॉय।